अब अब है अब अपने लोग आगे उसके केसे के बारे में पढ़ रहे थे कि डॉपलर प्रभाव जो था वो डिपेंड कर रहा था किसके ऊपर थीटा के ऊपर अब थीटा से उसकी वैलियू कैसे निकलेगी उसके बारे में हम लोग बात करते हैं ठीक है तो हम लोग case first लिखेंगे देखिए f का मान हम लोगों निकाल लिया था f बराबर f dash upon gamma 1 minus beta cos theta लिखा था ना तो यही हमको अब आगे यहाँ पर case करना है first है first case हमारा है अनुदैधर्य Doppler प्रभाव पहला है अनुदैधर्य Doppler प्रभाव इंग्लिश वाले लिखेंगे अनुदैधर्य को लिखते हैं longitudinal longitudinal Doppler effect longitudinal Doppler effect इसमें हम लोग लिखेंगे कि जब theta की value कितनी हो 0 degree हो तो लिखेंगे जब theta बराबर 0 degree हो हिंदी मीडियम वाले लिखेंगे पहले जब theta बराबर 0 degree हो अर्थार्थ जब तरंग स्रोत प्रेक्षक की तरफ गती करे अर्थार्थ जब तरंग स्रोत प्रेक्षक की तरफ गती करे English medium वाले लिखेंगे when theta is equals to 0 degree when theta is equals to 0 degree that is when source of the wave when source of the wave is moving is moving towards the observer when theta is equals to 0 degree that is when source of the wave is moving towards the observer theta की value हम लोग क्या करें then Hindi medium वाले तब f dash is f is equals to f dash upon gamma 1 minus beta cos 0 degree cos 0 degree की value क्या होती है 1 इतना करो फिर इसको आगे solve करते है छपक व्क, आपको euh जुर्णे करते है STEP 2 अर्णे करें करते है करते है どá झाल आपको आपको एके सुआ आगी करते हैं इसको f is equal to f dash upon gamma की value क्या होती है 1 upon under root 1 minus v square upon c square और यहां से 1 minus v upon c अगर इसको a minus b के whole square से खोले a square minus b square से खोले तो a plus b a minus b upon 1 minus v upon c अब देखो अगर मैं इसको इससे cancel करूँ तो half इधर रह जाएगा और नीचे रह जाएगा इसको आगे solve करें यहां पर आएगा यहां 1 minus v upon c की power minus 1 by 2 नीचे से उपर चला जाएगा रब करते हैं binomial theorem यूज लेंगे यानि दूइपत प्रमे तो f डैश यहां पर 1 plus v upon 2c higher terms को neglect करेंगे उच गातों को नगन्य लेंगे 1 plus v upon c उच गातों को नगन्य लेने पर neglecting higher terms उच गातों को नगन्य लेने पर 1 को 1 से multiply किया 1 यहां पर 2c आएगा 1 को 2c से किया तो v upon 2c फिर इस v upon 2c को 1 से किया तो v upon 2c v upon 2c को v upon 2c से किया तो v square upon में 4c square जब v upon c बहुत चोटा है तो v square upon 4c square बहुत चोटा होगा तो उनको तो neglect कर देगे तो f बराबर f dash 1 plus v upon 2c v upon 2c 1 plus v upon c सहिए यहां से f dash की value आ गई f upon 1 plus v upon c f dash is equals to f upon 1 plus v upon c यानि कि कोई चीज जोड रही है इसमें यानि कि f की value जितनी है उसमें किसी चीज का division कर देंगे तो f dash की value क्या हो जाएगी देख लीजे एक में कुछ गलती हुई है मुझे लगता है इवर लिखो आप लो कुछ गलती तो हुई है यहां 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 पर गलती हुई है यहां पर थोड़ा सा चींज करना है यहां से चींज करना है यहां पर थोड़ी सी mistake हुई है यहां इसने scope पर ले लिया आपके जो derivation है उसमें इसको लेना पड़ेगा हमें यहां पर f की value निकालनी है यहां पर थोड़ा सा चेंज आएगा यहां इसको नीचे दे जाना है नो यहां पर यह नीचे आएगा ऐसे अब करना है solve करो binomial theorem दूइपत प्रमे से जब solve करोगी तो 1 और बागी higher terms को 0 कर देंगे f dash upon 1 minus v upon c अब साहिए यानि की f की value आ रही है f dash upon 1 minus v upon c यानि की कुछ घट रहा है यह चीज़ कम तो यह चीज़ जादा तो f की value बढ़ जाएगी यहां से note करो अब सही है करो यह बढ़ बागी यह चीज़ जादा भादा अच्छ। अब दूसरा केस हम लोग करेंगे जब ठीटा की वैल्यू जो है वो 180 डिग्री हूँ अब लिखते हैं अब लिखते हैं केस लिख रखा था जो भी लिख रखा था जब ठीटा वरावर पाई या 180 डिग्री हो यानि कि दोनों उल्टे दिशा में जा रहे हो अर्थार्थ तरंग स्रोत वै प्रिक्षक एक दूसरे से दूर गती करें अर्थार्थ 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 कुछ नहीं इंग्लिश मेडियम वाले लिखेंगे वें थीटा इस इक्वल्स तो जीरो पाई या 180 डिग्री ण्हुत अर्थार्थ ipd adapter का अर्थार्थ आजिवस स्क्राथ तरो स्ड़ब्स थेडिए Connor 2, when source of the wave is moving away from the observer from the observer then from equation 11 sorry equation वगेर मतलिखना then सिर्फ कुछ भी मतलिखना यहां से f is equals to f dash upon me gamma 1 minus beta cos pi cos pi आ जाएगा तो यहां जाएगा f is equals to f dash upon gamma 1 plus beta cos pi की जगे plus है ना f is equals to f dash upon gamma की जगे पे under root 1 minus v square upon c square यहां पे 1 plus v upon c ठीक है, solve करेंगे तो f dash under root 1 plus v upon c under root 1 minus v upon c upon 1 plus v upon c note करो यहां तक फिरागी वर्टे note करो यहां तक फिरागी वर्टे आगे करेंगे यहां से, यह cancel होगा, प्लस से प्लस यहां पर जाएगा नीचे, ठीक है, यहां पर, तुई पर प्रमे वही बाइनोमियल थे ओरम, यह पावर लगा, ठीक है, अब सॉल्व कर दो, करते हैं, इसको, इसको नीचे अले को रप कर देते हैं, यहां से, यानि कि, यहां पर पहले बन माइनस था, यहां बन प्लस है, यहांनि फ्रिक्वेंसी कम हो जाएगी, जब कोई शी दूर अटती जाएगी, तो साउंड कम होती चली जाएगी, यह, नोट करो, यहां से, लास्ट बचे का ट्रांसवर्सल, यानि कि, अनुप्रस्त, टॉपलर प्रभाव, आगे करते हैं? थार्ड केस है, अनुप्रस्त, दॉपलर प्रभाव, यानि कि, टांस, वर्सल, दॉपलर, इफेक्ट, इसमें क्या होता है? थेटा की वैल्यू, जीरो डिग्री होती है, तो इसमें लिखेंगे, जब थेटा बराबर जीरो डिग्री, इंग्लिश वाले लिख लेंगे, यानि 90 डिग्री, टांस, वर्सल यानि 90 डिग्री पर मूव करें, यानि पर्पेंडिक्यूर, तो f is equal to था, cos 90 डिग्री, cos 90 डिग्री की वैल्यू क्या होती है, 1, sorry, 0 और 0, 1 में से गया तो 1, तो f dash अपन गामा, तो गामा की वैल्यू, यह हो जाएगा, तो यहां से f की वैल्यू अपने पास आ गई, यह, नोट करो, यहां से अपना डॉपलर इफेक्ट वाला जो टॉपिक है वो कम्प्लीट हो गया, अब इस यूनिट का लास्ट टॉपिक बचा है, चतुर्विम आवरती, यानि की 4 फ्रिक्वेंसी, नोट करो, लास्ट टॉपिक है इस यूनिट का, चतुर्विम आवरती, या 4 फ्रिक्वेंसी, इंग्लिश में लिखेंगे इसको, ठीक है, अब इसमें करते हैं, हिंदी वीडियों वाले लिखेंगे, बिल्कुल सिंपल है, ये भी छोटा सा टॉपिक है, सिर्फ इसमें फ्रिक्वेंसी है, आवरती है, उसको, चार घटकों में डिवाइड करना है, अब लिखेंगे इसमें, हम जानते हैं कि किसी तरंग का, हम जानते हैं कि किसी तरंग का, कला कोण सभी जडत्विये, निर्देश तंत्रों में निश्चर रहता है, इंग्लिश मीडियम वाले लिखेंगे, इंग्लिश मीडियम वाले लिखेंगे, the phase angle of a wave is an invariant quantity, the phase angle of a wave is an invariant quantity यानि कि vector k dot vector r minus omega t जो होता है वो कैसा होता है invariant यानि निश्चर और देखी यह कैसे लिखा आपको याद हो तो हमने लिखा था कि जो wave का equation तरंग का फलन था a sin exponential iota vector k dot vector r minus omega t यही था तो यह phase angle हो गया इसकी value कैसे हो गया invariant नोट कर लो इसको क्या हम लोग ऐसे लिख सकते है देखिए इसका मतलब समझे हो अगर आप इसको open करोगे तो c से c तो कट गया iota square minus और omega t यह क्यों लिखा है क्योंकि देखो तीन घटक तो इसमें स्थिती के position के यहां जाएंगे 3 coordinates तो और fourth coordinate यानि चौथा घटक होता है iota c t इसलिए हमने इसको यहाँ पे ऐसे लिखा है तो अब इसको कैसे लिख सकते हैं हम लोग इसका x घटक इसका x घटक k x x इसका y घटक इसका y घटक k y y इसका z घटक इसका z घटक k z z plus इसको क्या लिख सकते हैं k 4 और इसको क्या बोल सकते हैं iota c t यह कैसा है nishter यानि invariant समझे रहे इसका मतलब यहां से k 4 की value आई iota omega upon c और यह iota c t तो fourth घटक है note करो इसको note करो इसको आगे उपर से मिटा रेटिव में इसको चत्तुर्विम संकेतों के रूप में English medium वाले रिखेंगे in four dimensional relation in four dimensional relation four dimensional relation जो है उसमें देखेंगे इसको k1 x1 plus k2 x2 plus k3 x3 plus k4 x4 equals to यह कैसा चल रहा है nature यानि invariant अब इसको नीचे से रब करते हुए इसको लिख सकते हैं summation mu बरावर बन से 4 k mu x mu यह कैसा होगा nature यानि invariant note करो यह देख ले ना यहां English medium वाले रिखेंगे here x1 है x x2 है y x3 है z x4 है iota c t k1 है kx k2 है ky k3 है kz k4 है iota omega upon c note करो यहां पे जो k mu है ना यह इसको बोलते है 4 frequency चत्तुर भी हम आवरती ठीक है लिखवाएंगे भी इसको note कर लो अब देखें लिखेंगे आपे यहां लिखेंगे हिंदी मिडियम वाले यहां k mu को चत्तुर भी हम आवरती या चत्तुर भी तरंग संचरन सदिश कहते हैं English medium वाले लिखेंगे here k mu is called 4 frequency here k mu is called 4 frequency और 4 wave propagation vector इसको देखें कैसे लिखेंगे k mu को निमने प्रकार लिख सकते हैं लिखेंगे English medium वाले k mu dash can be written as k mu को किस तरह से हम लोग लिख सकते हैं k 1 dash k 2 dash k 3 dash k 4 dash k 1 k 2 k 3 k 4 gamma 0 0 iota beta gamma 0 1 0 0 0 0 1 0 minus iota beta gamma 0 0 1 note करो इसको फिर आगे इसको equation की form में लिखते हैं यहापे लिखना समी करंट रूप में English medium वाले लिखेंगे in equation form क्या हैगा k 1 dash बराबर gamma k 1 plus iota beta k 4 k 2 dash बराबर k 2 k 3 dash बराबर k 3 k 4 dash बराबर gamma common minus iota beta k 1 plus k 4 note करो अभी अदूरा ही अभी करेंगे और थोड़ा सा बचाय है वस ज्यादा नहीं इससे हमें Doppler प्रभाव पे पहुंशना है कि क्या Doppler प्रभाव सही है कि चतुर्वी मावरती वाले टॉपिक्स है प्रभाव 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 सही है note करो आगे लिखते है या इसको लिखा रहे लिखते हैं भी यहां पे लिख लेते हैं क्योंकि इसी चौथी समिक्रण का चौथी एक्वेशन का हमें भी यूज करना है ठीक है अब आगे लिखेंगे यहां here देखें के वन होगा और के टू होगा के वन जो है उसकी वेल्यू तो होगी के कॉस ठीटा दियान दखना क्यू vowel हम लोगो और जब interpretation पढ़ा था ठीटा इंगल पर गुमा उओ रोटेशन पढ़ा था थीक्ए गुरुणन पढ़ा था तो हमने पढ़ाया था के की वेल्यू भास ठीटा साइन ठीटा मानस साइन ठीटा अरो क की भास ठीटा एंगल है और ठीटा डैश एस डैश में हैं तो हम लोग क्या लिखेंगे यहां पर जहां निर्देश तंत्रों एस डैश में अब हिंदी मीडियम के लिए बता रही हूं जहां निर्देश तंत्रों एस वे एस डैश में तरंग संच्रण की दिशा तरंग संच्रण की दिशा वे तंत्र की गती के मध्ये वे तंत्र की गती के मध्ये कोण क्रमशे है थीटा वे थीटा डैश है थीटा और थीटा डैश अलग अलग फ्रेम उप रफ्रेंसेज में एंगल है यहाँ पर लिख देंगे English medium वाले हे थीटा इस दे अंगल बिट्वेन या फिर हे थीटा एंड थीटा डैश आर दा एंगल बिट्वेन here theta and theta dash are the angles between vector k and beta k propagation जहां पर wave जा रही है wave का संचरन और beta जो है वो किसको कड को तो यहां पर देखेंगे इसमें वे ऐसं यहीं सी तरंक संच्रण की दिशा तरंक संच्रेट जिसक्र में हो रहा है और यह तंत्र इस दिशा में जा रहा है तो ही केंड बेटा in s and s dash frames respectively note karo respectively respectively so तो देखिये तो 4 वाला जो पार्ट था उसका हो लेते हैं k4 dash बराबर gamma minus iota beta k1 plus k4 यही था इसकी value जाएगी iota omega dash upon c gamma minus iota beta k1 की जगे अभी अपने दिखा k cos theta plus k4 की जगे के आएगा iota omega upon c तो iota omega dash upon omega upon c यहाँ पर omega upon c यहाँ पर omega dash upon c ठीक है हो गया यहाँ तक note करो यहाँ से iota upon c पूरे में से common ले ले अगर अपन तो यहाँ से iota upon c common ले ले यहाँ पर बचेगा minus beta यहाँ पर क्या बचेगा c common ले रहे है न omega upon c तो c से गुणा हो जाएगा plus omega यही आएगा न iota upon c से iota upon c cancel omega dash is equals to omega यहाँ तक note करो यह बार हाँ k into c omega हो जाएगा न यहाँ से देखो k बराबर होता है omega upon c तो omega बराबर हो जाएगा kc तो इसकी जगे पर क्या जाएगा gamma minus omega यहाँ पर बचा क्या beta यहाँ cos theta यहाँ plus omega यहाँ पर omega dash बराबर gamma यहाँ से omega common ले ले 1 minus beta cos theta यहाँ से omega की value हाजाएगी omega dash upon gamma 1 minus beta cos theta note करो यहाँ आतर अभी दो line और बच्ची है बस दो भी नहीं एक ही line बच्ची है ठीक है अब देखो यहाँ से omega होता है 2 pi f यहाँ पर रखा 2 pi f is equals to 2 pi f dash gamma 1 minus beta cos theta 2 pi से 2 pi cancel f is equals to f dash upon gamma 1 minus beta cos theta यह हमारे पास डॉपलर इफेक्ट को दिखा रहा है जो answer इस से आया है इसका मतलब यह topic हमारा यहाँ पर बिलकुल सही है तो इस topic के साथ अपनी second unit mathematical physics की होगी complete तो आप लोग लिख लो इसको तो अजिए पफे से इसाथ बिलकुल प्रप्रों किis किस्के आ नहें समय साथचार कार्लाय। नहे मतेêtre de exercising अच्डू हिय कीऊंए, तर चुम काया वेकी किस्के नहें, तर रिवाघक। किस नह salahसा हिएROD कि था कि झाल, जाम, तर ज हमें द avail उता।